जन्माष्टमी पर कान्हा जी के भोग के लिए आप ये दो रेसिपीज़ बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं और बहुत ही आराम से आप इन्हें बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप भी इन दोनों ही रेसिपीज़ को ज़रूर बनाकर देखिएगा इस जन्माष्टमी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 2 कप मखाने लिए हैं और इसी के साथ में आधा कप नारियल का बुरादा लिया है। आप चाहें तो सूखे हुए नारियल को पीस कर भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मिश्री ली है इसमें मीठापन देने के लिए, इसकी जगह आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ में 2 इलायची लेंगे फ्लेवर के लिए और इसे साइड में रख देते हैं। अब जो हमारे मखाने हैं इन्हें भून लेते हैं। तो लो फ्लेम पर बिना घी के हम इन्हें भून रहे हैं। बिना घी के इस बर्फ़ी को हम बनाकर तैयार करने वाले हैं। अगर आपको घी पसंद हो तो आप डाल सकते हैं। हम बिना घी के इसे बनाकर तैयार कर रहे हैं। इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो जाती है। इसे इसी तरीके से भून लेना है। लो फ्लेम पर 5 से 6 मिनट के लिए इसे मैंने भून लिया है। और इस तरीके से देखिए मैं तोड़कर दिखा रही हूँ। इस तरीके से मखाने तैयार होने चाहिए। 5 से 6 मिनट के लिए इसे ज़रूर भूनना है और बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनना है। अब जो नारियल का बुरादा हमने रखा था उसे भी डाल लिया है कढ़ाई में और इसे भी बिल्कुल लो फ्लेम पर हम भून लेंगे। फ्लेम को बिल्कुल भी मीडियम हाई नहीं करना है वरना ये जल जाएगा, बहुत जल्दी सिक जाता है ये। सिर्फ 1 मिनट के लिए मैंने इसे भूना है। और ये हमारा जो कोकोनट है ये भी भुनकर तैयार हो गया। इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। कढ़ाई में छोड़ेंगे तो ये जल सकता है, तो कढ़ाई से इसे निकाल लेते हैं। और जो हमने मिश्री रखी थी उसे मैंने तोड़ लिया है। इसमें इस तरीके से धागे होते हैं, इन्हें निकालने के बाद ही इसका पाउडर बनाना है। इस तरीके से तोड़ लीजिएगा, उसके बाद इसे मिक्सी के जार में डालिएगा। और ये मैंने डाल ली है इसमें मिश्री और साथ ही में जो इलायची हमने रखी थी वो भी डाल ली है ताकि साथ ही में पिस जाए और बढ़िया सा फ्लेवर इसमें आ जाए। तो इसे एक बार हम छान लेते हैं ताकि कोई भी मोटा पार्ट रह गया हो तो वो अलग हो जाए। इसे मैंने छान लिया है और ये मोटा पार्ट बचा था इसे अलग निकाल दिया है। अब इसी मिक्सी के जार में हम मखाने भी डाल लेते हैं, इन्हें भी पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक पीस लेना है, क्रिस्पी हो जाते हैं तो बहुत ही आराम से ये बारीक हो जाते हैं। देखिए बिल्कुल बारीक पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब इसे साइड में रखते हैं और एक कढ़ाई लेंगे। इसमें आधा कप दूध मैं डाल रही हूँ, कोई भी दूध ले सकते हैं आप, जो भी आपके घर में आता हो। उसमें आधा कप मिल्क पाउडर डालेंगे बढ़िया से फ्लेवर के लिए। अभी गैस को ऑन नहीं किया है। मिल्क पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि मिल्क पाउडर में कोई भी लम्स वगैरह ना बने। गैस को ऑन करेंगे तो दूध जो है उबलने लगेगा और इसमें लम्स पड़ सकते हैं। तो यहाँ पर जो मिल्क पाउडर है वो अच्छे से घुल चुका है। अब गैस को ऑन कर लेते हैं और गैस को ऑन करने के बाद इसमें ये मैंने जो मिश्री का पाउडर बनाया था उसे डाल दिया है। आधा कप नाप कर डालना है। आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैंने आधा कप डाला है, इससे बढ़िया मीठापन हो गया था हमारी बर्फ़ी में। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद जो हमने पाउडर बनाया था मखाने का उसे भी ऐड करेंगे और इसे भी लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे ताकि इसमें भी कोई भी गांठें गुठली वगैरह ना बने। गैस को मैंने ऑन कर दिया है और इसी तरीके से इसे धीरे धीरे मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, लो फ्लेम पर ही इन्हें अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे ही लम्स ख़त्म हो जाएं हमारी जो बर्फ़ी है उसके। इस तरीके से आपने एक बार इस बर्फ़ी को बनाया तो बार बार बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हमारी जो बर्फ़ी है बनकर तैयार होती है। ये देखिए जो हमारा मिक्सचर है इस तरीके से तैयार हो गया है। इसे इसी तरीके से चलाते रहेंगे। थोड़ी ही देर में जो हमारा मिक्सचर है वो ड्राई हो जाता है। जो मखाने हैं वो दूध को सोख लेते हैं। अब इसमें जो नारियल हमने भून कर रखा था उसे भी डाल लेंगे। आप नारियल की जगह चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को पीस कर भी डाल सकते हैं, उससे भी इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। लेकिन हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल नहीं किया है, सिर्फ नारियल का बुरादा ही डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और इस तरीके से जो हमारा मिक्सचर है तैयार हो गया है। फ्लेम को मैंने पूरे प्रोसेस में कम ही रखा था। अभी हमारा जो मिक्सचर है रेडी हो चुका है। इसे किसी भी थाल परात में आप फैला सकते हैं या फिर बर्फ़ी की ट्रे में भी फैला सकते हैं। मैंने यहाँ पर केक टिन में बटर पेपर लगा कर रखा है और इस पर थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स डाल लेते हैं। आप चाहें तो बिना ड्राई फ्रूट्स के भी इन्हें बना सकते हैं। थोड़ा सा गार्निश करने के लिए मैं इस पर डाल रही हूँ थोड़े से गुलाब के पंखुड़ियों को भी मैंने अच्छे से फैला लिया है कट करके, और इसे भी अच्छे से फैला लेते हैं इस मिक्सचर को अच्छे से। ये देखिए आधा कप दूध में ही जो हमारा मिक्सचर है काफ़ी बढ़िया से रेडी हो जाता है। ज़्यादा दूध लेंगे तो ज़्यादा लिक्विड ही हो सकता है, तो आप ध्यान रखिएगा कि दूध को हमें कम ही लेना है। ये हमारा जो मिक्सचर है हमने अच्छे से फैला लिया है। इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। आधे घंटे के लिए मैंने इसी तरीके से छोड़ दिया था इसे ठंडा होने के लिए, और 10 मिनट के लिए फ्रिज में छोड़ा था ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए और सेट हो जाए। ये हमारा जो मिक्सचर है बहुत ही जल्दी सेट हो जाता है क्योंकि हमने इसमें बहुत ज़्यादा दूध का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसे कट भी कर लेते हैं। तो बटर पेपर को थोड़ा सा नीचे करेंगे और जिस भी साइज़ में या शेप में आप कट करना चाहते हैं कट कर सकते हैं। तो मैं इस तरीके से कट कर रही हूँ इन्हें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इस वीडियो को यहीं पर लाइक कर लीजिएगा और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं। बहुत ही बढ़िया जो हमारी मखाने की बर्फ़ी है बनकर तैयार होती है। सभी को हम कट कर लेंगे, अनइवन पार्ट को हम हटा देंगे और सभी को कट करके तैयार करेंगे। इस तरीके से आपने एक बार इस बर्फ़ी को बनाया तो आपको ये बर्फ़ी की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसमें बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी बनकर तैयार होती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इन्हें कट करके तैयार कर लिया है, थोड़ा सिल्वर वर्क से इसे सजाया है ताकि फेस्टिवल के लिए जो हमारी बर्फ़ी है तैयार हो जाए। जन्माष्टमी पर भी बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया जो हमारी बर्फ़ी है तैयार होती है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम बनती है। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैं 1 चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। तो यहाँ पर देसी घी का ही इस्तेमाल हमें करना है, प्रसाद बना रहे हैं, देसी घी में बहुत ही बढ़िया बनता है। और यहाँ पर मैंने आधा कप धनिया लिया है साबुत। आप कोई भी कटोरी रख सकते हैं नाप के लिए, उसी से सभी सामग्री आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे कढ़ाई में डाल लिया और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे, जलाना बिल्कुल भी नहीं है, इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। 4-5 मिनट इसे इसी तरीके से लो फ्लेम पर हम भून लेते हैं। तो यहाँ पर जो धनिया है बहुत ही बढ़िया से भून चुका है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी है। इसे निकाल कर साइड में रखते हैं और फिर से हम कढ़ाई को लेते हैं। तो यहाँ पर फिर से मैंने कढ़ाई को लिया, इसमें फिर से मैंने घी डाला है और अब इसमें मखाने डाल रही हूँ मैं 1 कप। और अब इसे भून लेते हैं। अच्छे से भूनना है इन्हें भी, ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँ और पंजीरी में ये बढ़िया लगे। आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं उन्हें डाल सकते हैं और जो नहीं पसंद है उन्हें स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मखाने ही भून लिए हैं। 3-4 मिनट में ये भी अच्छे से भून चुके हैं, इन्हें भी निकाल लेती हूँ मैं। और उसके बाद फिर से हम कढ़ाई को लेंगे और इसमें 1 चम्मच घी फिर से डालेंगे। तो इस तरीके से घी में बनाने से जो पंजीरी है उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगता है। अब यहाँ पर मैंने इसमें 15 से 20 बादाम डाल दिए हैं कट करके। कुछ को मैंने छोटा कट किया और कुछ को बड़ा कट किया है। आप चाहें तो एक ही साइज़ में भी कट कर सकते हैं इन्हें। तो मैंने दोनों साइज़ में कट करके इन्हें भून लिया है 1-1.5 मिनट के लिए। अब इसमें मैं काजू डाल रही हूँ और 15 से 20 ही हमारे काजू हैं और इस तरीके से इन्हें भी भून लेते हैं। कप से देखें तो 1/4 कप के करीब हमारे बादाम थे और 1/4 कप के करीब ही हमने काजू लिए हैं। अब यहाँ पर हमने लिए हैं तरबूज के बीज। आप चाहें तो खरबूजे के बीज जिसे मगज कहा जाता है उन्हें भी ले सकते हैं। दोनों ही बहुत ही बढ़िया लगते हैं पंजीरी में। इन्हें भून लेंगे, सिर्फ 30 सेकंड भूनेंगे तो ये बढ़िया से क्रैकल होने लगेंगे। लो फ्लेम पर रखा हुआ है मैंने गैस को, लो मीडियम फ्लेम पर ही गैस को रखना है। अब इसमें आधा बड़ा चम्मच मैं चिरौंजी डाल रही हूँ। बिल्कुल ऑप्शनल है लेकिन पंजीरी में बहुत ही बढ़िया लगती है, एक बार ज़रूर डालकर बनाकर देखिएगा। इस तरीके से बनी हुई ये पंजीरी बहुत ही बढ़िया लगती है, एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। इस जन्माष्टमी पर आप इसे बनाकर कान्हा जी को इसका भोग लगाइएगा। यहाँ पर आधा कप मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। इसकी जगह आप चाहें तो कद्दूकस करके भी ले सकते हैं नारियल को, सूखे नारियल को, और उसके बाद इसमें ऐड करके इसे भून सकते हैं। तो डेसिकेटेड कोकोनट जो है बहुत जल्दी चलता है, तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे और 1 से 1.5 मिनट के लिए इसे इसी तरीके से भून लेंगे। इसमें बहुत ही बढ़िया खुशबू आने लगी है क्योंकि हमारी जो कढ़ाई है वो गर्म है और इसे हम इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें लास्ट में मैं किशमिश डाल रही हूँ। 1 बड़ा चम्मच मैंने किशमिश डाल दी है। तो इसे भी भून लेते हैं। किशमिश हमें लास्ट में ही डालनी है और इसे भी हम 30 से 35 सेकंड के लिए भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे ताकि जो हमारी किशमिश है वो कलर चेंज ना कर ले। तो इसे इसी तरीके से भून लिया है मैंने। गैस को हम बंद करेंगे और उसके बाद इस तरीके से चलाते रहेंगे थोड़ी देर के लिए ताकि जो सामग्री हमारी वो कढ़ाई के तले में लगे नहीं। आप चाहें तो दूसरे बर्तन में भी इसे डाल सकते हैं। मैं इसे इसी तरीके से चला लेती हूँ थोड़ी देर के लिए, उसके बाद इसे छोड़ देती हूँ ठंडा होने के लिए।
तो धनिया हमारा ठंडा हो चुका है और मखाने भी ठंडे हो चुके हैं, इन्हें पीस लेते हैं हम। तो एक मिक्सी का जार मैंने ले लिया है और अब इसमें जो धनिया हमने रखा था उसे डाल लेंगे और उसे पीसेंगे। दरदरा बारीक जैसा आपको पसंद हो उस तरीके से आप पीस सकते हैं। मैं थोड़ा दरदरा ही रखूँगी। इसमें मखाने भी डाल लेते हैं। जो हमने मखाने भुने थे उसमें से आधे मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहें तो मखाने इसमें ना डालकर इन्हें थोड़ा सा क्रश भी कर सकते हैं या अलग से भी इन्हें थोड़ा दरदरा पीस सकते हैं। मैं इन दोनों को साथ में ही पीस रही हूँ और इस तरीके से मैंने थोड़ा सा दरदरा रखा है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है। और इसे हम हमारी जो सामग्री हमने तैयार की थी ड्राई फ्रूट्स की उनमें ऐड करेंगे और जो हमारी पंजीरी है बनकर तैयार हो जाएगी। इसमें डाल लेती हूँ मैं धनिया जो हमने पीस कर रखा है और इसी के साथ में जो हमने मखाने रखे हैं बाकी के बचाए हुए उन्हें भी डाल देते हैं। आप चाहे तो उन्हें कट भी कर सकते हैं। और इसी के साथ में मैं डाल रही हूँ पिसी हुई चीनी। तो आधा कप मैंने चीनी ली है पिसी हुई। इसकी जगह आप चाहें तो मिश्री का पाउडर ले सकते हैं और चाहें तो बूरा भी ले सकते हैं। जो भी आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं, या जो भी आप व्रत में पंजीरी में डालते हैं उसे डालकर इस तरीके से पंजीरी को तैयार कर सकते हैं। तो पंजीरी हमारी रेडी हो चुकी है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चीनी हमने आधा कप ली है, आप चाहें तो घटा या बढ़ा सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आपको कम पसंद है तो कम लीजिएगा, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा लीजिएगा। यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है। इस तरीके से आप भी जन्माष्टमी इस पंजीरी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कान्हा जी को इसका भोग लगाइएगा। बहुत ही बढ़िया जो हमारी पंजीरी है बनकर तैयार होती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप चाहें तो इसमें सौंठ पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। मैंने नहीं डाला है।
आशा करती हूँ कि ये दोनों ही रेसिपीज़ आप इस जन्माष्टमी पर ज़रूर बनाकर तैयार करेंगे। वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, खाते रहिए।